स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से ही आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप आते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस video में हम श्वास संबंधी समस्या, breathing related problem को ठीक करने वाली एक टेबलेट के बारे में जानेंगे। यह टेबलेट दो अलग अलग दवाओं को कॉम्बिनेशन है और वे दवाइयां हैं doxofylline तथा एम्ब्रोक्सोल। इसी की पूरी डिटेल हम इस video में जानेंगे, जैसे कि इस टेबलेट में दोनों ही दवाइयाँ क्या है, क्या क्या strength में दवाइयाँ मिलाई जाती है, किस नाम से इस टेबलेट को मेडिकल स्टोर पर खरीद सकते हैं, इसकी प्राइस क्या होती है, यूजर्स को पूरे विस्तार से जानने के साथ इसके साइड इफेक्ट तथा इसको लेने का सही तरीका क्या होता है, ये सभी बातें इस video में हम जानेंगे। इस video को बिना स्किप किए अंत तक देखें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित आदिश, आप देख रहे हैं अपने YouTube channel learn about medicine. चलिए आज पे कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस टेबलेट में doxofylline एक ब्रोंकोडायलेटर दवा है जो हमारी श्वास नली जो ब्रोंकाई है इसके मसल्स को रिलैक्स करता है, जिससे ये वाइडन हो जाती है, व्यक्ति को श्वास लेने में आसानी होती है। साथ ही जो एम्ब्रोक्सोल है ये म्यूकोलाइटिक एजेंट है जो हमारे फेफड़ों में जमे हुए फ्लेगम को पतला करता है तथा लूज करता है, जिस कारण से उसे आसानी से बाहर निकाला जा सके। और इस तरह से दोनों ही दवाइयाँ मिलकर फ्लेगम को बाहर निकाले तथा श्वास संबंधी समस्या को दूर करने का कार्य करती है। अगर यहाँ पे हम इन दोनों ही दवाओं की strength की बात करें कि इस टेबलेट में क्या strength होती है, तो इस टेबलेट में doxofylline 400 मिलीग्राम की strength में तथा एम्ब्रोक्सोल 30 मिलीग्राम की strength में मिलाया जाता है। और जैसा कि आपको पता है, जब भी इस टेबलेट को मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाएंगे तो हमें brand name की आवश्यकता होती है, तो कुछ brand name को भी यहाँ पे जान लेते हैं। कुछ पॉपुलर brand name जैसे कि Doxomax XP tablet, Ambrodox tablet, Ventidox BRO tablet, Spirodin AX tablet, Doxolin AX tablet. यह इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली कहीं पे मिल जाएगी और हो सकता है इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड आपको अपने एरिया में मिल जाए, क्योंकि जो दवा की ब्रांड होती है एरिया और डॉक्टर के अकॉर्डिंग अलग अलग होती है। अब अगर यहाँ पे इसकी प्राइस की बात करें कितने रुपए मिल जाता है, तो जो दवा की प्राइस होती है ब्रांड टू ब्रांड अलग होती है, पैकिंग टू पैकिंग अलग होती है। यहाँ पे हम एवरेज प्राइस को जान लेते हैं। जो प्रत्येक ब्रांड की दस टेबलेट की स्ट्रिप पैकिंग आती है, ये आपको सत्तर रुपये से लगाकर एक सौ बीस रुपये की एमआरपी मिल जाती है, जो सभी की अलग अलग हो सकती है। जो भी आपको सस्ती मिले उसे आप ले सकते हैं, क्योंकि सबका कंटेंट सेम ही होता है, सबका असर एक जैसा ही होता है। अब video में आगे इस टेबलेट के यूजर्स को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में किन किन बीमारी में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि ब्रोंकोडायलेटर तथा म्यूकोलाइटिक एजेंट का कॉम्बिनेशन है, तो इसका प्रयोग श्वास संबंधी जो समस्या है उसको ठीक करने के लिए लिया जाता है। कुछ बीमारियां जैसे कि अस्थमा, सीओपीडी। अस्थमा वह बीमारी है जिसमें व्यक्ति की श्वास नली तथा फेफड़ों में इन्फ्लामेशन हो जाता है, जिस कारण से उसे श्वास लेने में दिक्कत होती है, तो इस समय यह टेबलेट दी जाती है।
सीओपीडी जिसे हम क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज नाम से जानते हैं, यह अस्थमा से थोड़ी सीवियर स्थिति है। इसमें चेस्ट में कंजेशन हो जाता है, साथ ही श्वास नली के साथ चेस्ट में सूजन आ जाती है, तो इस समय में भी यह टेबलेट दी जाती है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को वेट कफ हुआ हो, गीली खांसी हो गई हो जिस कारण से चेस्ट में जमा हो गया हो, चेस्ट में कफ जमा, फ्लेगम जमा हुआ है, तो उसको बाहर निकालने के लिए इसे दिया जाता है। कोई व्यक्ति जो लंबे समय से स्मोकिंग कर रहा हो, जिस कारण से भी चेस्ट में किसी प्रकार का कंजेशन हुआ है, तब भी उस कंजेशन को हटाने के लिए, उस समय जो खांसी चल रही है उसको रोकने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को लंबे समय तक कॉमन कोल्ड रहा है, जुकाम की समस्या है जिस कारण से चेस्ट में जमा हुआ है, तब भी इसका प्रयोग लिया जाता है। ओवरऑल अगर बात की जाए तो श्वास नली तथा फेफड़ों में किसी भी प्रकार की अगर समस्या हो तो उसे ठीक करने के लिए यह टेबलेट प्रयोग लाई जाती है। अब यहाँ पे इस टेबलेट के साइड इफेक्ट को जान लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति को होते हैं तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को डिजीनेस हो सकता है, चक्कर आ सकती है, मांसपेशियों में कमजोरी होना या दर्द लगना ऐसी स्थिति हो सकती है, सिर में दर्द होना, नोजिया तथा वोमिटिंग की शिकायत होना, पेट दर्द हो सकता है, स्किन पे रेशेस हो सकते हैं, व्यक्ति को दस्त लग सकती है। कई बार यह देखा गया कि लंबे समय तक इसको लेने पर व्यक्ति में जो ब्लड शुगर लेवल है वो भी बढ़ जाता है, हार्ट रेट में कुछ चेंजेज हो सकता है। इस तरह के साइड इफेक्ट इसको लेने पर देखे गए हैं। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके, आपको किसी समस्या का सामना नहीं करना पड़े। अब वीडियो क्लास में जान लेते हैं इसकी डोज क्या होती है, इसको किस तरह से दिया जाता है। तो इसकी जो डोज है पेशेंट की कंडीशन तथा उसकी एज के अकॉर्डिंग दिया जाता है। यहाँ पे एडल्ट के जो कॉमन रिकमेंडेड जो डोज है उसको हम जान लेते हैं। कॉमनली एडल्ट में एक टेबलेट दी जाती है, दिन में एक बार देना सफिशिएंट रहता है और ज़्यादा आवश्यकता है तो दिन में दो बार सुबह शाम इसे दिया जाता है। इस टेबलेट को हमेशा खाने के बाद में लेना चाहिए। इस टेबलेट को अगर सामान्य स्थिति के लिए दिया जा रहा है तो सात से चौदह दिन तक इसे दिया जाता है, उसमें स्थिति ठीक हो जाती है। लेकिन किसी को सीवियर प्रॉब्लम है तो इससे लंबे समय तक भी दिया जा सकता है। एक बात यहाँ पे ध्यान रखें, यदि कोई मरीज है जिसकी उम्र बारह साल से कम है, मतलब बारह साल से छोटा बच्चा है, तो उसे ये टेबलेट नहीं दी जाएगी। साथ ही कोई प्रेग्नेंट वुमन है उसमें भी यह टेबलेट नहीं दी जाएगी, समस्या कर सकती है। और यह टेबलेट जब आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं तो आपको अपनी मेडिसिन हिस्ट्री उनको बतानी, जैसे या किसी प्रकार की आप ब्रोंकोडायलेटर या म्यूकोलाइटिक एजेंट पहले से दवा ले रहे हैं तो डबल हो सकती है, या कोई मेडिसिन ऐसी ले रहे हैं जिससे कि ये इंटरग्रेट कर दे, तो इसलिए आपकी मेडिसिन हिस्ट्री तथा जो डिजीज हिस्ट्री है उसके बारे में डॉक्टर को जरूर से बताएं, जिससे कि आपको एक्यूरेट डोज कैलकुलेट करके बताई जा सके। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी doxofylline तथा एम्ब्रोक्सोल कॉम्बिनेशन की टेबलेट के बारे में, जिसके लिए आपने मुझे डिमांड की थी। उम्मीद कर रहा हूँ पूरी जानकारी मिलने के साथ वीडियो आपको जोर से पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से करें। चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। आप तो अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.